glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है विद्युत चुंबकीय तरंगें, ELECTROMAGNETICWAVES। प्यारे बच्चों, विद्युत चुंबकीय तरंगों का जो लेसन है, चैप्टर है, उसको हमने स्टार्ट कर दिया है और अब तक जो है बच्चों मैंने आपको दो वीडियो बना दी हैं, ये तीसरी वीडियो है। प्यारे बच्चों, विद्युत चुंबकीय तरंगों का जो कॉन्सेप्ट है वो हमने बता दिया था बच्चों, ये कहाँ से आया। तो बच्चों थोड़ा सा इसको कैरी करते हैं और आगे बढ़ाते हैं बच्चों। ये मैंने कहा था बच्चों ये संधारित्र है, ठीक है बच्चों, और इसको आप जो है समय के अनुसार बदलने वाली धारा इस पे जोड़ रहे हैं, ठीक है बच्चों। प्रत्यावर्ती स्रोत या प्रत्यावर्ती धारा से इसकी प्लेटों को जोड़ रहे हैं बच्चों। यहाँ पर जो है बच्चों प्रत्यावर्ती धारा का मतलब हो गया जो समय के साथ साथ जिसका परिमाण और दिशा बदलेगी बच्चों, ठीक है बच्चों। यहाँ पर डीसी को हम नहीं लेंगे और मैंने आपको कहा दिया था बच्चों कि डीसी से जो है क्या होगा, इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो जो है कम समय के लिए चेंज होगा। एक बार क्या होगा कि जो है इसमें धारा क्या हो जाएगी, ये क्या कर देगा, डीसी को अलाउ नहीं करने देगा, उसको ब्लॉक कर देगा बच्चों। तो सर्किट में एक क्षणिक धारा बहेगी, लेकिन एसी सर्किट में जो है आप कैपेसिटर लगाते हैं बच्चों। तो होता क्या है बच्चों, हमने कहा था कि मैक्सवेल ने एम्पियर के परिपथीय नियम में क्या किया बच्चों, सुधार किया। उन्होंने कहा कि गलत तो नहीं है, लेकिन एम्पियर साहब जो है कुछ मिस कर रहे हैं बच्चों। उस बात को बार-बार मैं यहाँ पर नहीं कहूँगा बच्चों। तो उन्होंने कहा कि जो ये चालक में जो धारा बह रही है, कनेक्शन वायर है, इसमें कंडक्शन करंट बहती है और यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट करंट क्या होती है, जीरो होती है, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है बच्चों चेंज नहीं हो रहा है बच्चों। और प्लेटों के अंदर ये निर्वात है बच्चों, यहाँ क्या बच्चों, ये वैक्यूम है, निर्वात है, यहीं से जो है आपका विद्युत चुंबकीय तरंगों का कॉन्सेप्ट शुरू होता है। ये वैक्यूम है, ठीक है बच्चों। और इस वैक्यूम में जो है बच्चों डिस्प्लेसमेंट करंट क्या होती है, <clears throat> पैदा होती है। लेकिन जो है बच्चों क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो है कोई धारा नहीं है, मतलब कोई आवेश नहीं है, ठीक है बच्चों। ये तो, ये तो अलग कारण है इसका, इसका कारण आवेशों का प्रवाह नहीं है बच्चों, इसका कारण जो है चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो यहाँ पर कंडक्शन करंट क्या होगी बच्चों, इसके अंदर जीरो होगी बच्चों, ठीक है बच्चों। और यहाँ पर जो है बच्चों मैंने आपको बता दिया था कि क्या होगा, इस पे ये जो प्लेट है बच्चों, ये जो प्लेट हमने बताई थी ये धनावेशित है, ठीक है बच्चों। और ये क्या है बच्चों, ये प्लेट क्या है, ऋणावेशित है। और जो एसी करंट है जब इसको आपको इस पे अप्लाई करेंगे बच्चों तो क्या होगा, ये चार्ज होगा, डिस्चार्ज होगा, इसका पोलरिटी भी चेंज होती रहेगी, क्योंकि अल्टरनेटिंग करंट की दिशा भी बदलती है, परिमाण भी बदलता है। ये मैंने आपको पहले बता दिया था बच्चों। तो क्या होगा बच्चों, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, चेंज होगा। ये जो है बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, चेंज होगा। ठीक है बच्चों, इस समय तो हम इस प्रकार से दिखा रहे हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जब होगा, चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड, जो परिवर्तीय वैद्युत क्षेत्र है वो एक चुंबकीय क्षेत्र बनाएगा और उसको भी परिवर्तित कर देगा। ठीक है बच्चों। और फैराडे के द्वितीय नियम के अनुसार जो है क्या होगा बच्चों, जब जो है मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, चेंज होगा, तो बच्चों उसमें क्या होगा, एक प्रेरित धारा उत्पन्न होगी। ठीक है बच्चों। और उसी को जो है बच्चों वो जो धारा डिस्प्लेसमेंट करंट है, तो डिस्प्लेसमेंट करंट का कारण है चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है बच्चों। और बच्चों यहाँ पर जो है जो डिस्प्लेसमेंट करंट की जो वैल्यू निकाली बच्चों, उन्होंने निकाली epsilon zero d phi E upon D T. ठीक है बच्चों, अर्थात ये है चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड और यही मैग्नेटिक फील्ड क्या हो रहा है, बना रहा है। एम्पियर का नियम भी मैंने आपको बताया था बच्चों, एम्पियर, एम्पियर का सर्किटल लॉ था, B dot D L, B dot D L ये था कि जो उस लूप में जितनी धारा, जितनी धारा उससे संबद्ध है उसका एप्सिलॉन जीरो। लेकिन यहाँ पर मैक्सवेल ने क्या सुधार किया बच्चों, अब ये तो एम्पियर का है, एम्पियर, एम्पियर का परिपथीय नियम था बच्चों, परिपथीय नियम था ये। ठीक है बच्चों। और इसी में ये विस्थापन धारा का उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया मैक्सवेल ने। तो मैक्सवेल का जो सूत्र है वो जो है बच्चों थोड़ा सा करेक्शन कर दिया उन्होंने, कह दिया है कि बच्चों संधारित्र की प्लेटों के बीच जो निर्वात है उसमें भी क्या हो रही, करंट फ्लो हो रही है। ठीक है बच्चों। तो B dot D L, B dot D L बराबर क्या हो जाएगा, ये आई जो है कंडक्शन करंट और डिस्प्लेसमेंट करंट आएगी बच्चों। इसमें जहाँ कंडक्शन करंट होगी वहाँ डिस्प्लेसमेंट करंट जीरो हो जाएगी, जहाँ पर डिस्प्लेसमेंट करंट है वहाँ कंडक्शन करंट क्या हो जाएगी बच्चों, जीरो हो जाएगी। तो यहाँ बाहर भी क्या मिलेगी बच्चों, आपको कंडक्शन करंट मिलेगी। यहाँ पर भी क्या हो जाएगी, डिस्प्लेसमेंट करंट जो है क्या हो जाएगी बच्चों, जीरो हो जाएगी बच्चों। अब बच्चों मैक्सवेल ने जो है चार इक्वेशन दिए, ठीक है बच्चों, वो मैंने आपको इससे पहले बता दिया बच्चों। तो मेन कारण क्या है, विस्थापन धारा, विस्थापन धारा की अवधारणा, की अवधारणा ही विद्युत चुंबकीय तरंगों की, विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंगों की उत्पत्ति का कारण है, उत्पत्ति का कारण है। ठीक है बच्चों, मैक्सवेल साहब ने जो है केवल जो है थ्योरेटिकल जो है इक्वेशन दिए थे बच्चों। ठीक है बच्चों, उन्होंने हाइपोथेसिस की थी, ठीक है बच्चों, कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक करंट है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, वो निर्वात में इसी कारण से चलते होंगे। जब यहाँ निर्वात में जो है धारा बह रही है बच्चों, तो जो विद्युत चुंबकीय तरंग हैं वो कहाँ चलती हैं, निर्वात में चलती हैं। अब देखो बच्चों, विद्युत चुंबकीय तरंगों का कारण क्या है। ठीक है बच्चों, तो विद्युत चुंबकीय तरंगों का कारण है कि आपके पास कोई स्पेस है, कोई दिक स्थान है। ये देखिए बच्चों, ये दिक स्थान है, दिक स्थान स्पेस है बच्चों। इसमें क्या होगा, कोई आवेश किसी दिक स्थान में कोई आवेश अगर दोलन करेगा, त्वरित, ठीक है, त्वरित होगा, ये क्या करेगा बच्चों, ये आवेश क्या करेगा, दोलन करेगा। ये आवेश क्या करेगा बच्चों, बहुत तेज दोलन करेगा। तो ये क्या करेगा बच्चों, ये क्या करेगा, चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा। क्या बनाएगा, दोलन करता हुआ, दोलन करता हुआ त्वरित आवेश, आवेश, आवेश परिवर्ती, परिवर्ती समय के साथ बदलने वाला क्या बनाएगा, वैद्युत क्षेत्र। ठीक है बच्चों, क्या बनाएगा ये, वैद्युत क्षेत्र। और ये वैद्युत क्षेत्र जो है, जो वैद्युत क्षेत्र इसने बना दिया है, वैद्युत क्षेत्र, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इस आवेश ने बनाया है। ये देखो वैद्युत क्षेत्र, कैसा वैद्युत क्षेत्र, परिवर्ती जो वैद्युत क्षेत्र है, ये क्या, क्या उत्पन्न करेगा, परिवर्ती वैद्युत क्षेत्र, परिवर्ती, परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र पैदा करेगा बच्चों। ठीक है बच्चों, पैदा करेगा। तो बच्चों ये तो क्लियर हो गया था पहले कि जो परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र है वो क्या बना रहा था बच्चों, वैद्युत क्षेत्र बना रहा था। ठीक है बच्चों, आपने क्या किया, फ्लक्स में जब आप चेंज करते थे बच्चों, ठीक है बच्चों, तो फ्लक्स में जब चेंज करते थे तो क्या होती, करंट पैदा होती थी। करंट पैदा होने का मतलब क्या हो गया बच्चों, आवेश क्या बनाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है। ठीक है बच्चों, और तो क्या हो रहा था, चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो पहले से बना रहा था, लेकिन अब एम्पियर साहब ने ये भी बता दिया जो बच्चों विस्थापन धारा के कॉन्सेप्ट से कि जो चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है अर्थात परिवर्ती वैद्युत क्षेत्र है वो क्या बनाता है, परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र बनाता है बच्चों। उस इसी से तो डिस्प्लेसमेंट करंट पैदा हुई। तो बच्चों क्या होता है, इस दिक स्थान में, इस दिक स्थान में तो अब क्या हो गया, किस प्रकार से श्रृंखला बन गई बच्चों, क्या होता है अब जो है सन से, ये सन से जो है माना हमारा सन है, ये देखिए बच्चों, इससे जो है सन से जो है इतने हजारों पंद्रह हजार किलोमीटर दूर हमारा सन है, और यहाँ पूरा क्या है बच्चों, यहाँ पूरा क्या है वैक्यूम है, यहाँ पूरा क्या है बच्चों वैक्यूम है। ऊर्जा को ले जाने वाला कोई नहीं है, क्योंकि बच्चों तरंग में जो है क्या होता है, तरंग क्या है ऊर्जा है, उसको माध्यम के पार्टिकल जब वाइब्रेट करते हैं तो वो उस ऊर्जा को आगे ले जाते हैं। लेकिन सन से जो है जब प्रकाश आता है तो अधिकांश भाग, अधिकांश क्या लगभग पूरा भाग क्या है निर्वात है। अब निर्वात में जो है ये तरंग कैसे चल रही बच्चों, निर्वात इस यहाँ जो है बच्चों क्या होगा कि आवेश क्या करेगा, क्या करेगा दोलन करेगा। ठीक है बच्चों, आवेश त्वरित रूप से दोलन करेगा। तो पहले क्या बनेगा, परिवर्ती वैद्युत क्षेत्र बनेगा, वैद्युत क्षेत्र बनेगा। ये किसको बनाएगा बच्चों, ये किसको बनाएगा, परिवर्ती, परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र बनाएगा। फिर जो है ये अल्टरनेट चलते रहेंगे बच्चों। फिर ये परिवर्ती जो है चुंबकीय क्षेत्र क्या बनाता है बच्चों, ये बनाता है परिवर्ती चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड। ये, ये वैद्युत क्षेत्र बन गया, और इसने क्या बना, ये चुंबकीय क्षेत्र बन गया, इसने फिर क्या बना दिया, वैद्युत क्षेत्र बना दिया। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से जो है बच्चों अब जो है हमारे पास जो है दो वेक्टर मिल गए हैं बच्चों, एक इलेक्ट्रिक वेक्टर और दूसरा क्या मिल गया है मैग्नेटिक वेक्टर। ठीक है बच्चों, तो अब इस प्रकार से जो है हमारी जो विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं वो निर्वात में भी चल रही हैं। किसके रूप में बच्चों, इलेक्ट्रिक एनर्जी और मैग्नेटिक एनर्जी के रूप में जो है वो चल रही हैं, और उनके लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं हो रही है बच्चों। तो अब मैं जो है बच्चों आपको इससे आगे बढ़ाता हूँ बच्चों, ध्यान दीजिए बच्चों। तो बच्चों जो है अब हो क्या रहा है, वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र जो है एक दूसरे के परपेंडिकुलर तल में है बच्चों। अब आपको ये समझना है बच्चों, अब यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट आ रहा है कि वैद्युत चुंबकीय तरंगों में वैद्युत, इस पर ध्यान देंगे बच्चों। अब कॉन्सेप्ट यहाँ से शुरू हुआ, शुरू हो रहा है। वैद्युत चुंबकीय तरंगों में, वैद्युत चुंबकीय तरंगों में जो वैद्युत वेक्टर है, क्या है बच्चों, वैद्युत क्षेत्र वेक्टर, वैद्युत क्षेत्र वेक्टर, वैद्युत क्षेत्र वेक्टर ई तथा, तथा चुंबकीय क्षेत्र वेक्टर बी परस्पर, परस्पर लंबवत तलों में होते हैं, लंबवत तलों में। इनके कंपन क्या होते हैं, परस्पर लंबवत तलों में, तलों में होते हैं, होते हैं। ठीक है बच्चों, इनके जो कंपन है वो परस्पर लंबवत तलों में होते हैं। ठीक है बच्चों, तथा, तथा तरंग संचरण की, जहाँ तरंग आपकी चली ऊर्जा, तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होते हैं, लंबवत होते हैं। ठीक है बच्चों, वैद्युत वेक्टर के कंपन और चुंबकीय वेक्टर के कंपन, इधर देखिए, ध्यान दीजिए बच्चों, एक तल आपके पास क्या मिल गया, एक तल जो है आपका, एक तल ये है, ठीक है बच्चों, एक तल ये है, ये इसमें जो है वैद्युत वेक्टर के कंपन हो रहे हैं, वैद्युत वेक्टर, वैद्युत वेक्टर जो आपके पास क्या है बच्चों, ई, ई के कंपन हो रहे हैं, के कंपन हो रहे हैं। और एक तल आपके पास दूसरा है, ये देखिए बच्चों, एक तल आपके पास ये है, ठीक है, एक तल तो ये था, एक तल ये है, इसमें चुंबकीय वेक्टर, चुंबकीय वेक्टर जो बी है के कंपन हो रहे हैं। ठीक है बच्चों, इसमें एक तल में क्या होगा, वैद्युत वेक्टर के कंपन होंगे, एक तल में क्या होगा, चुंबकीय वेक्टर के कंपन होंगे, और ये दोनों तल क्या होंगे, एक दूसरे के लंबवत होंगे बच्चों। अब मैं इसको इस रूप में लिख देता हूँ बच्चों, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, ये आपका, ये आपका वैद्युत, ये चुंबकीय वेक्टर हो गया, ये देखिए, अगर मैं ऐसे दिखाना चाहूँ, और ये तल, मैं तल को केवल ये रेखा द्वारा दिखा रहा हूँ, ये क्या हो गया, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर हो गया।
अब मतलब ये जो जो तल होगा तो इसमें इसके कंपन होंगे, इसमें इसके कंपन होंगे। तो वैद्युत चुंबकीय तरंगों में एक साथ होता बच्चों, मैंने पहले बताया ना, आपका इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज होगा, वो मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करेगा, फिर मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड को चेंज करेगा, फिर इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड को, और फिर मैग्नेटिक फील्ड, तो ये क्रिया लगातार आगे चलती रहती है, तभी तो तरंग आगे जाएगी बच्चों। एक दूसरे के फील्ड को क्या कर रहे हैं, चेंज करते जा रहे हैं बच्चों। और यहाँ पर जो है दो तल जो है एक दूसरे के लंबवत हैं, ठीक है बच्चों। वैद्युत वेक्टर के कंपन जो है अपने तल में कंपन कर रहे हैं और चुंबकीय वेक्टर के कंपन अपने तल में हो रहे हैं, लेकिन दोनों तल एक दूसरे के लंबवत हैं, अर्थात ये दोनों वेक्टर एक साथ हैं, ये दोनों वेक्टर एक साथ हैं बच्चों, अलग-अलग नहीं है, एक साथ हैं, लंबवत तलों में है लेकिन एक साथ जो है आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन ये दोनों तल जो हैं क्या हैं, संचरण दिशा, इनमें जो तरंग जिधर चलेगी बच्चों उसके क्या माना तरंग इधर चली, कहीं भी दिखा सकते हो, तो ये तरंग संचरण की दिशा हो जाएगी, तरंग संचरण, ठीक है बच्चों, इधर को एनर्जी आपकी चलेगी। अब ये म्यूचुअली तीनों क्या हो जाएंगे बच्चों, म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो जाएंगे बच्चों, ठीक है बच्चों, तीनों क्या हो जाएंगे, म्यूचुअली क्या हो जाएंगे, परपेंडिकुलर हो जाएंगे, ठीक है बच्चों। कंपन जो, जो इलेक्ट्रिक वेक्टर का जो तल है, मैग्नेटिक वेक्टर का तल है, ये भी लंबवत है, एक दूसरे के लंबवत हैं, और ये दोनों जो हैं कंपन तरंग के संचरण की दिशा के भी क्या हैं, लंबवत हैं बच्चों, ठीक है बच्चों। अब मैं जो है बच्चों, ये दोनों तल परस्पर क्या हो रहे हैं बच्चों, लंबवत हो रहे हैं, और संचरण की दिशा के क्या, क्या है बच्चों, ये लंबवत हैं। अब बच्चों मैं इसका फिगर आपको इसे बना देता हूं, आप इस प्रकार से इसको बना सकते हैं बच्चों, ठीक है बच्चों। अब इधर देखिए, आप इस प्रकार से आप बना दिए, ये देखिए बच्चों, ये देखो थ्री डायमेंशन में आपको लेना है बच्चों, ठीक है बच्चों। माना जो है बच्चों इधर जो तरंग के संचरण की दिशा ये एक्स एक्सेस है, और मान लीजिए ये वाई एक्सेस है, और ये जो तीनों एक्सेस एक दूसरे पर क्या होते हैं बच्चों, म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं बच्चों, ठीक है बच्चों। अब इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड को एक साथ एसोसिएट होना है बच्चों, ठीक है, एक साथ। तो बच्चों इस प्रकार से मैं मान देता हूं, ये देखो अल्टरनेट चलेंगे बच्चों, ये, ये क्या चलेंगे बच्चों, अल्टरनेट चलेंगे। ये देखिए इस प्रकार से एक तल में कौन चलेगा, इलेक्ट्रिक वेक्टर, और एक तल में मैग्नेटिक वेक्टर चलेगा बच्चों। मैं इस प्रकार से दिखा देता हूँ, ये देखिए बच्चों, ये कंपन दिखा रहा हूँ बच्चों, इस प्रकार से मैंने ये दिखा दिया। एक आंतरक्रम में एक ऊपर चलेगा तो एक नीचे चलेगा बच्चों। अब ये देखिए ये देखिए, ये देखिए मैंने ये बना दिया बच्चों, आप इसमें ध्यान देंगे बच्चों, बहुत सिंपल सा है और आपको विद्युत चुंबकीय तरंग किसे कहते हैं इसकी डेफिनेशन पूछी जाती है बच्चों, ठीक है। अब बच्चों मान लीजिए, मान लीजिए जो है बच्चों यहाँ पर ऊपर इस तल में जो है मैं दिखा रहा हूँ इलेक्ट्रिक वेक्टर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक वेक्टर। अब फिर मैग्नेटिक वेक्टर क्या बनाएगा बच्चों, ठीक है बच्चों, अब क्या होगा, मैग्नेटिक वेक्टर और इलेक्ट्रिक वेक्टर ये एक दूसरे को क्या करेंगे, magnet electric electric field magnetic field बना रहा है और मैग्नेटिक फील्ड क्या बना रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड बना रहा है। इस प्रकार से दोलन करेंगे बच्चों तो पहले ये नीचे है तो ये फिर ऊपर हो जाए बच्चों, पहले ये ऊपर है तो नीचे चल जाएगा, फिर इसको ऊपर चल जाएगा, इस प्रकार से आगे बढ़ेगा, ठीक है बच्चों। ये भी दोलन कर रहा है और ये भी दोलन कर रहा है। ये बच्चों देख रहे हैं ना, इसमें इसमें ई ऊपर है तो अब ई नीचे जाएगा तो बी कहाँ चला जाएगा बच्चों, बी ऊपर चला जाएगा बच्चों। ये क्योंकि दोलन कर रहा है बच्चों, इसको इसकी फ्रिक्वेंसी है, दोनों की फ्रिक्वेंसी एक ही फ्रिक्वेंसी से जो है क्या कर रहे हैं बच्चों, ये दोलन कर रहे हैं और इनमें कोई कालांतर नहीं है। अर्थात अगर ई मैक्सिमम हो रहा तो बी भी मैक्सिमम हो रहा। तो बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों, ये चुंबकीय वेक्टर, ये देखिए अब ये कहाँ चला जाएगा, इधर को चल जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक वेक्टर। फिर इलेक्ट्रिक वेक्टर कहाँ जाएगा बच्चों, फिर इलेक्ट्रिक वेक्टर कहाँ जाएगा, ऊपर आ जाएगा, ठीक है बच्चों। इलेक्ट्रिक वेक्टर कहाँ जाएगा बच्चों, ऊपर आ जाएगा। इस प्रकार से ये याद नहीं करना बच्चों, ये आपका अल्टरनेट चलेगा बच्चों इस प्रकार से। ये देखिए बच्चों, अब ये देखिए, इसलिए जो है बच्चों इस एरो को भी जो हम बदल रहे हैं, ठीक है बच्चों। ये देखिए तो बच्चों ये ये देखो, ये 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 वैद्युत तरंग है, ये देखो ये वैद्युत तरंग है, तो ये यहाँ चलेगी, फिर यहाँ कहाँ चले जाएगी बच्चों, इसके बाद यहाँ ये चले जाएगी। और मैग्नेटिक जो वेव है, जो उसके जो कंपन हो रहे हैं, तो ये का, आप कहाँ बी कहाँ चला जाएगा बच्चों, इस प्रकार चले जाएगा। तो यहाँ पर ये बन गया बच्चों आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। और ये एक्स क्या हो जाएगा बच्चों, तरंग संचरण की दिशा, ठीक है बच्चों। अगर जो है आपका जो है एक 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 एक्सेस पर जो है आपका ई ले लेते हैं, एक एक्सेस पर बी ले लेते हैं, तो एक एक्सेस पर आपको क्या लिखनी पड़ेगी बच्चों, तरंग संचरण। माना इधर को मान ले लेता हूं मैं, तरंग संचरण, संचरण की दिशा, ठीक है बच्चों। तो बच्चों आपको समझ में आ गया है, आपको समझ में आ गया है। यहाँ पर तीनों, अब मैं फाइनली आपको बता दूं, यहाँ पर तीनों अर्थात वैद्युत वेक्टर, वैद्युत, वैद्युत वेक्टर, वैद्युत वेक्टर ई, दूसरा, दूसरा क्या है बच्चों, चुंबकीय वेक्टर बी, और तीसरा है तरंग संचरण की दिशा, तरंग संचरण की दिशा। ठीक है बच्चों, ये तीनों जो हैं म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे। ई और बी भी जो है क्या परपेंडिकुलर होंगे बच्चों, अपने अपने तलों में कंपन कर रहे हैं बच्चों। जा तो एक साथ रहे हैं बच्चों, ये जा एक साथ रहे हैं, ऐसे थोड़ी नहीं एक आगे जा रहा है एक पीछे जा रहा है। ठीक है बच्चों, ई और बी अपने अपने तलों में इसके कंपन हो रहे हैं और ये एक साथ आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, इनमें कोई कलांतर नहीं। बच्चों मैं लिख नहीं रहा हूँ, ई और बी में कहीं कलांतर नहीं, अर्थात अगर ई मैक्सिमम हो रहा तो बी भी मैक्सिमम हो रहा है, और अगर ई जीरो हो रहा तो बी भी जीरो हो रहा है। ठीक है बच्चों, बी मैक्सिमम हो रहा तो ई भी मैक्सिमम हो रहा है। लेकिन तरंग जो है, तरंग कहाँ चल रही, ऊर्जा कहाँ चल रही बच्चों, ये ई के भी लंबवत चल रही है और बी के भी क्या चल रही है, लंबवत चल रही है। ये तीनों जो हैं बच्चों म्यूचुअली परपेंडिकुलर आगे बढ़ रहे हैं बच्चों। तो अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कैसे आएगी बच्चों, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कैसे आएगी बच्चों, ये electric, electric field, changing electric field और चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड के कारण जो है बच्चों ये तरंग बनेगी और इसको लिए, इसके लिए जो है बच्चों किसी मीडियम की आवश्यकता नहीं होती है बच्चों। और ये जो तरंग चलेगी, ये तरंग जो है मैं आगे बताऊंगा बच्चों, ये तरंग जो है प्रकाश की चाल के बराबर चलेगी, तीन गुणा के दस के घात आठ मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से ये करंट, सॉरी बच्चों, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चलेगी बच्चों। ठीक है बच्चों, अब बच्चों आपके पास <clears throat> दो सिचुएशन है बच्चों, एक इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है, ये है वैद्युत क्षेत्र वेक्टर, क्षेत्र वेक्टर। ठीक है बच्चों, दूसरा है चुंबकीय, चुंबकीय क्षेत्र वेक्टर। ठीक है बच्चों, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों अपने अपने तलों में कंपन कर रहे हैं और म्यूचुअली क्या है ये बच्चों, परपेंडिकुलर हैं। ई और बी दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, अब हम बोलेंगे कि ई तथा, ई तथा बी, ई तथा बी, सॉरी बच्चों, ई तथा बी में किसका प्रभाव, किसका इफेक्ट, किसका प्रभाव अधिक है। ठीक है बच्चों, मैंने आपसे प्रश्न कह दिया कि ई तथा बी में किसका प्रभाव अधिक है, ये क्वेश्चन है। तो बच्चों यहां पर ई का सबसे ज्यादा प्रभाव है, उत्तर आ जाएगा ई का प्रभाव विद्युत चुंबकीय, विद्युत मैं शॉर्ट में लिख चुंबकीय तरंग में सबसे अधिक है, सबसे अधिक है। अब क्यों है? ठीक है बच्चों, सबसे अधिक है क्योंकि बच्चों हमारी आंख की रेटिना में, हमारी ये आंख है, हमारी आंख की रेटिना में जो रेटिना होती है, ठीक है बच्चों, हमारी आंख की रेटिना में, ठीक है बच्चों, सब रेटिना में सबसे ज़्यादा संवेदना यही ई डालता है बच्चों। ठीक है बच्चों, हमारे आंख की रेटिना में जो संवेदना होगी वो ई के कारण होगी, अर्थात ई के कारण ही हमको प्रकाश दिखाई देता बच्चों, अर्थात ई के कारण, ई के कारण अर्थात वैद्युत वेक्टर के कारण ही आंख प्रकाश का अनुभव करता है बच्चों। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रकाश का क्या करता है बच्चों? प्रकाश का अनुभव, अनुभव करता है। यही हमारी आंख की जो, आंख की जो नाड़ियां हैं बच्चों, ठीक है, नर्व्स हैं, उसमें क्या करता है? संवेदना डालता है। तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या हो गया बच्चों? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में, ठीक है बच्चों, सबसे ज़्यादा काम किसका है? वो काम है बच्चों ई का, जो हमारी आंख में क्या करता है? संवेदना व्यक्त करता है बच्चों। ठीक है बच्चों, अब यद्यपि ई तथा बी, यद्यपि जो है क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंगों में ई तथा बी दोनों।